न्यूस्टोक लाइब के साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारे रोमांचिक वीडियो आप तक निरंतर पहुचते रहें वाट्साइब से खुली पोल नायर हस्पिटल से बच्चे चोरी करने वाली महिला को किया गिरफतार एक अस्पिताल से बच्चा चोरी कर दूसरे अस्पिताल में भरती हुई महिला गिरफतार वाटसेप के चलते गुरुवार को नायर अस्पिताल में हुई बच्चा चोरी की गुत्ती पुलिस ने कुछ ही घंटों में सुलजा ली दरसल बच्चा चोरी करने वाली महिला उसे लेकर वकोला इलाके में स्थीत मनपा के वी एन देसाई अस्पिताल पहुची और यह कहते हुए अस्पिताल में भड़ती हुई कि उसने बच्चे को घर पर जनम दिया है लेकिन वहां तैनात नर्सों को जाच में शक हुआ क्योंकि उन्हें ऐसी कोई शारेरिक लक्षन नहीं मिले जिसे साबित हो कि महिला ने हाल ही में बच्चे को जनम दिया है इसके बाद अस्पिताल में तैनात परिचारी के वाटसेप पर संदेश आय जिसमें मनपा की एक अन्या अस्पिताल नायस से चोरी हुए बच्चे और उससे चुराने वाली महिला की तस्वीर थी इसके बाद मामले की जानकारी पुलिस को दे दी गई बच्चा चोरी के आरोप में पकड़ी गई महिला का नाम हेजल डोनल के एरिया 37 वर्श्य है हेजल महानगर से सटे नाला सुपरा इलाके में रहने वाली है कोरिया का दावा है कि उसे कोई संतान नहीं हो रही थी इसलिए उसने बच्चा चुराने का फैसला किया था बता दे कि गुरुवार शाम को नार अस्पिताल में सोरी शीतल सालवी के पास से किसे ने उनका पास दिनका बच्चा चुरा लिया था दैसर में रहने वाली सालवी का प्रसौफ सीजेरियन से हुआ था इसलिए उन्हें जादा दिनों तक अस्पिताल में रुपना पड़ा था गटना की जानकारी सामने आने के बाद सिसी टीवी तस्वीरों की जाच की गई तो उसमें एक महिला बच्चा ले जाते हुए दिखी इसके बाद अगरीपड़ा पुलीस ने आईपीसी की दाहरा 363 के तहट एफ़ायर दर्ट का छानबिन शुरू कर दी साथ ही बच्चे की तस्वीर और बच्चा चुरा कर अस्पटाल से निकल रही महिला की तस्वीर भी वाटसेप पर वाइरल हो गई इसी की चलते घर पर डिलीवरी का बहाना बना कर अस्पटाल में भड़ती होने की कोशिश कर रही आरूपी महिला पकड़ी गई करीब पांस दिन का एक बच्चा था उसको शाम के चार से पांस के बीच में वो लड़का गायब हो गया जो छोटा बच्चा था इसके बाद हमने अगरी पाड़ा में CR नंबर क्राइम देस्टर नंबर 177-19 अंडर सेक्शन 363 दाफिल किया था उस गुने के फिर तपास शुरू कहे गए तपास में पता चला एक लेडी जिसका नाम था एजल डोनाल्ड कोरिया करीब 37 वर्ष की यह औरत है इसने उस बच्चे को अपरहंड किया था उस बेसिस फिर हमने उस बच्चे को रिकवर किया औ वह रेइस्ट्रेशन के लिए वह थाने में एक देशाई करके वह स्पिटल लेगा उस में वह एडमिट होने गए थी और बच्चे का बच्च सर्टिफिकेट के लिए थी उस बेसिस पर हमने इंफरमेशन मिला और फिर हमने तातकाल उसको इपर एक्शन लेक्शन लेकिन ब सर्टीट के लिए पर सके लिए थी और सकेटूल